हेलो गाइज, मैं हूं Manish Verma और आपका स्वागत है हमारे चैनल Learn Of Techno पर। डियर फ्रेंड, हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो File से रिलेटेड चल रहा है, जिसमें हमारी तीन क्लासें वो कंप्लीट हो चुकी है। ठीक है डियर फ्रेंड, और File की जो हमारी क्लासें हैं वो सात से आठ क्लासें तक हो सकती है, हो सकता है इससे ज़्यादा क्लासें भी हो, क्योंकि छोटी छोटी क्लासें वो आपको प्रोवाइड करवाई जा रही हैं। ठीक है डियर फ्रेंड, तो आज हम पढ़ने वाले हैं File का नेक्स्ट टॉपिक, और इसका नेक्स्ट टॉपिक है, इसमें क्या है, convexity of file. Convexity of file, file में कन्वेक्सिटी क्यों दी जाती है, कन्वेक्सिटी क्या होती है, इसका क्या फ़ायदा है, क्या इसका हानि इसकी क्या है, क्यों इसको रखा जाता है। ठीक है डियर फ्रेंड, तो उन सभी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे। तो क्या दिया है इसमें, File को यदि ध्यान से देखा जाए तो उसकी लंबाई में बीच का भाग कुछ उभरा हुआ दिखाई देता है। बीच का भाग क्या है, थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है। File के इस उभरे भाग को कन्वेक्सिटी कहते हैं, यानी कि File का जो ऊपर उठा हुआ बीच का भाग होता है उसको ही कन्वेक्सिटी कहते हैं। इसमें क्या क्या है, फर्स्ट पॉइंट है, यदि File पूरी लंबाई में समतल और सीधी बनाई जाए तो सभी दांते एक साथ कट पकड़ेंगे। अब बिल्कुल प्लेन बनाए दिया जाए File को तो क्या है, जैसे हम फाइलिंग करेंगे तो सारे दांते क्या करेंगे, एक साथ में धातु काटने की कोशिश करेंगे। ठीक है, और ताकत भी ज़्यादा लगेगी तथा दांते एक साथ घिसेंगे। ठीक है, तो इससे क्या होगा, दांते एक साथ कट पकड़ेंगे तो एक साथ कट पकड़ेंगे तो हमें क्या है, ताकत है वो ज़्यादा लगानी पड़ेगी, ज़्यादा प्रेशर उस पर डालना पड़ेगा। ठीक है, और इसके साथ में क्या दांते हैं वो भी सारे एक साथ ही घिस जाएंगे। क्यों? क्योंकि सारे दांते वो कटिंग कर रहे हैं, और जैसे जैसे सारे दांते कटिंग करते रहेंगे तो वो क्या होंगे, एक समय आएगा कि सारे दांते एक साथ ही घिस जाएंगे। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए क्या कन्वेक्सिटी File में दी जाती है, जिससे क्या होता है, File के सभी दांते वो एक साथ कट नहीं पकड़ते हैं, ताकत पावर हमें ज़्यादा नहीं लगानी पड़ती है और दांत वो सारे एक साथ नहीं घिसते हैं। सेकंड है इसमें, यदि File की सतह समतल होगी तो उसके द्वारा File की हुई सतह किनारों से ज़्यादा घिसेगी और बीच का भाग ऊंचा रह जाएगा, जिसे रोकिंग एक्शन कहते हैं। ठीक है, यानी कि जिस वर्कपीस पर हम फाइलिंग कर रहे हैं तो वहां से क्या हो गया, बीच की जो सतह रहेगी वो तो हमारी क्या रह जाएगी, ऊंची रह जाएगी, और जो साइडों के जो किनारों होंगे वो क्या है, थोड़े थोड़े नीचे रह जाएंगे। ठीक है, तो ये क्या होगा, थोड़ा गोलाई में बन जाएगा हमारा। तो इसको क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है रोकिंग एक्शन। ठीक है, यानी कि रोकिंग एक्शन के कारण जो हमारी वर्कपीस जो हमारा रहता है उसकी क्या है, सरफेस है वो बीच से ऊंची और किनारों से नीची दिखाई हमें देती है। ठीक है, तो उससे बचने के लिए क्या है, बीच में से File को थोड़ा उभरा हुआ बनाया जाता है ताकि क्या है वो बीच में से भी इसके साथ साथ में कटाई करती रहे। ठीक है डियर फ्रेंड, आगे इसमें क्या दिया है, इस प्रकार जॉब की सरफेस को समतल बनाने के लिए File पर कन्वेक्सिटी होना है वो आवश्यक होता है, यानी कि वर्कपीस हमारा जो है जॉब है उसकी सरफेस को समतल बनाए रखने के लिए क्या है, कन्वेक्सिटी File में होना चाहिए। ठीक है, थर्ड पॉइंट क्या है, इसमें दिया है File की सतह समतल बनानी मुश्किल होती है। File की सतह है, सतह यानी कि इसका क्या बोलेंगे, फेस। फेस है उसको क्या है बिल्कुल समतल बनाना क्या है मुश्किल होता है। क्यों? क्योंकि हार्ड एंड टेम्पर करते समय जब File को लंब रूप में डुबोया जाता है, लंब रूप में किसमें डुबोया जाता है, जैसे हम क्या यूज करते हैं वहाँ पर हार्डनिंग एंड टेम्परिंग करते हैं, तो जैसे File को ठंडा करने के लिए हम मोबिल ऑयल है या फिर वहाँ पर हम क्या यूज कर सकते हैं, सोल्यूबल ऑयल यूज करते हैं, ठीक है, या फिर नमक का घोल यूज करते हैं जिसमें पानी में क्या है नमक मिला हुआ होता है। तो इन सब चीज़ों का यूज हम किसके लिए करते हैं, हार्डनिंग एंड टेम्परिंग करते समय वर्कपीस को ठंडा करने के लिए। तो लंब रूप में डुबोया जाता है जिससे थोड़ा टेढ़ापन आ जाता है, जिससे File काम के लायक वो नहीं रहती है। तो इस टेढ़ापन को आने से बचाने के लिए क्या करते हैं, File को बीच में से थोड़ा मोटा रखा जाता है ताकि उस File में क्या हमारा बेंड ना आए किसी प्रकार का। ठीक है डियर फ्रेंड, क्या ना आए File में किसी प्रकार का बेंड ना आए, उससे बचने के लिए क्या किया जाता है, File में कन्वेक्सिटी रखी जाती है, यानी कि बीच से थोड़ा सा ऊंचा उठा हुआ रखा जाता है। ठीक है, कन्वेक्सिटी रखने का आपको रीजन समझ में आ गया होगा। बीच का उभरा हुआ थोड़ा सा भाग रखा जाता है File में, थोड़ा सा उभरा हुआ रहता है। ठीक है, ध्यान से देखने पर हमें दिखाई देता है, ऐसे नॉर्मली दिखाई नहीं देता है। ठीक है डियर फ्रेंड, तो ये ऊंचा रखने का कारण क्या है कि कम पावर के साथ में हम कटिंग कर सके और File का हम ज़्यादा यूज कर सके, क्योंकि सभी दांते अगर एक साथ घिस जाएंगे तो वो File क्या रद्दी हो जाएगी जल्दी, और थोड़े थोड़े दांते करके घिसेंगे तो वो क्या होगा, ज़्यादा समय तक उस File को हम यूज में ले सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा Taper Of File. अब Taper Of File से क्या मतलब है, तो डियर फ्रेंड हमने नॉर्मली देखा है कि जो हमारी फाइल्स रहती हैं, फाइलें हैं, वो लंबाई में दो बट्टे तीन लंबाई तक समांतर और आगे से यानी कि एंड मान सकते हैं, पॉइंट मान सकते हैं, या फिर टिप भी बोला जाता है। पॉइंट को क्या है, File के पॉइंट को टिप भी बोला जाता है। तो वहाँ उसके साइड का यानी कि लंबाई में दो बट्टे तीन लंबाई तक समांतर और आगे का एक बट्टे तीन भाग है वो टेपर में बना हुआ होता है, तो उसको क्या है, Taper Of File बोलते हैं। तो यह क्यों बना होता है, इसका क्या प्रयोजन है, तो क्या दिया है, कुछ फाइलों में उसके दोनों एज पूरी लंबाई तक समांतर होते हैं, जिसे Blunt File कहते हैं। जिसके दोनों एज क्या रहेंगे, बिल्कुल समानांतर रहेंगे, उसको Blunt File बोला जाता है। परंतु अधिकतर फाइल्स आगे से एक बटे तीन भाग में टेपर होती है। ज़्यादातर हमें देखने के लिए मिलता है कि फाइलें हमारी आगे से एक बटे तीन भाग में क्या रहता है, टेपर रहता है। इसका प्रयोग कम चौड़े स्लॉट की फाइलिंग के लिए किया जाता है ताकि File को अधिक से अधिक प्रयोग में लाया जा सके। यानी कि ये हमारा एक स्लॉट है, एक हमारा ये छोटा स्लॉट है। अब हमारे पास दोनों के लिए File है वो एक ही File है, ठीक है। हमारे पास दूसरी File अवेलेबल नहीं है और दोनों को ही फाइलिंग ऑपरेशन करना है। दोनों पर ही हमें क्या करना है, फाइलिंग ऑपरेशन करना है, ठीक है। दोनों होल में ही क्या करना है, हमें फाइलिंग ऑपरेशन करना है। तो डियर फ्रेंड, जो आगे से टेपर भाग है उससे इस होल की फाइलिंग हो जाएगी और पीछे का दो बटे तीन भाग है इससे इस पार्ट की फाइलिंग हम आसानी से कर सकते हैं, ठीक है डियर फ्रेंड। तो आपको Taper Of File समझ में आ गया होगा कि File में टेपर है वो क्यों रखा जाता है। वैसे बेसिकली ये चीज़ें मैंने पीछे की क्लास में बता दी है, ठीक है। फिर भी आगे जब पॉइंट आया है तो इसमें अलग से नोट्स बनाकर लिखे हुए हैं, तो वहाँ पर पीछे मैं आपको पूरी डिटेल में नहीं बता पाया था, वही डिटेल यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाती है। यानी कि डियर फ्रेंड, अगर आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक कंटिन्यू देखते आ रहे हैं, फर्स्ट से लेकर लास्ट वीडियो तक, तो आपको उस टॉपिक से संबंधित कोई भी डाउट है वो नहीं रहता है। उसके बावजूद भी अगर आपके माइंड में कोई भी डाउट चल रहा है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में आपको दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा Pinning of File. नेक्स्ट क्या है, Pinning of File. तो Pinning of File किसे कहते हैं, तो क्या दिया है इसमें, फाइलिंग करते समय कभी-कभी File के दांतों के बीच धातु के कण फंस जाते हैं, जिसे Pinning of File कहते हैं। उसको क्या कहते हैं, Pinning of File कहा जाता है। किसको, अब जब हम कभी फाइलिंग करते हैं तो हमने देखा होगा कि दांतों के बीच में कुछ कुछ कण है वो फंसे हुए रहते हैं। नॉर्मली आप ध्यान से देखना कोई भी File, वहां पर आपको दो से चार दांतों में क्या है, धातु के कण आसानी से फंसे हुए मिल जाएंगे। उन्हीं को क्या है, Pinning of File कहते हैं। ये कैसे होता है कि नई File है उसको अगर हम नरम धातु पर दबाव के साथ में, प्रेशर के साथ में यूज कर लेंगे तो उसमें Pinning of File हो जाएगी, ठीक है। या फिर सही ग्रेड के File का चुनाव ना करेंगे तब भी Pinning of File हो जाती है, ठीक है डियर फ्रेंड। तो ये पिनिंग आने के क्या है, नॉर्मली बेसिक थोड़े बहुत कुछ होते हैं रीजन जिनकी वजह से क्या है हमारी File है वो पिनिंग हो जाती है, यानी कि उसमें धातु के कण है वो फंस जाते हैं।
आगे क्या दिया है, यदि फंसे हुए कणों के साथ File का प्रयोग करेंगे तो जॉब की सरफेस पर खरोंच के निशान बना देगी। यानी कि अगर हमारे File में क्या है, पिनिंग हो रखी है और उस File का अगर हम यूज करेंगे तो जो धातु के कण जो फंसे हुए हैं File के दांतों में, वो हमारे वर्क पीस पर क्या कर देगा, खरोंच उत्पन्न कर देगा, जिससे हमारी सरफेस है वो खराब बनने लग जाएगी। इसलिए File में पिनिंग हो जाए तो उसे File Cart या File Cleaner या फिर Wire Brush के द्वारा साफ करके प्रयोग में लाना चाहिए। यानी कि Pinning of File है तो उस पिनिंग को हटाने के लिए या तो हम File Cart का यूज करते हैं या File Cleaner का यूज करते हैं या फिर Wire Brush का यूज है वो किया जाता है। टूल स्टील की नुकीली तार, सॉरी नुकीली तार क्या इस, Scorer का भी प्रयोग है वो किया जाता है। यानी कि टूल स्टील का नुकीली तार या फिर Scorer बना होता है टूल स्टील का, उसके द्वारा क्या हम धातु के कणों को एक एक करके खुरच कर निकाल सकते हैं। ठीक है, जिससे क्या हम हमारी सरफेस है जो वर्कपीस की उसको खराब होने से आसानी से बचा सकते हैं। अब इनका रीजन क्या क्या रीजन रहता है कि Pinning of File हो जाती है, तो दो मेन रीजन मैंने निकाले हैं यहाँ पर। फर्स्ट है मुलायम धातुओं को File करते समय या Smooth File को अधिक दबाव देकर चलाने से पिनिंग हो जाती है। इसे क्लॉगिंग Of File भी कहते हैं। क्या? क्लॉगिंग Of File भी कहा जाता है। किसको? Pinning of File को क्लॉगिंग Of File भी कहा जाता है। ठीक है, क्या रीजन हो सकता है? मुलायम धातु पर File करते समय या Smooth File को अधिक प्रेशर से चलाने से पिनिंग हो जाती है। दूसरा क्या है? दूसरा है पिनिंग होने से बचाने के लिए File के फेस पर चोक लगा दिया जाता है तथा काम समाप्त होने के बाद चोक को ब्रश के द्वारा साफ कर दिया जाता है। ठीक है डियर फ्रेंड, अब चोक लगाने से क्या होगा? अब जैसे धातु के सॉरी जो हमारे हेक्सा के ऊपर दांते जो बने हुए हैं उनमें क्या होगा, चोक पाउडर है वो फंस जाएगा, तो धातु के कणों को वहां पर फंसने के लिए क्या है, स्थान नहीं मिलेगा। ठीक है डियर फ्रेंड, तो क्या है, File है वो पिनिंग होने से आसानी से बचाई जा सकती है। और इसमें बोला है बाद में कि काम समाप्त होने पर चौक को ब्रश के द्वारा साफ कर देना चाहिए। अब चौक को ब्रश के द्वारा साफ क्यों कर देना चाहिए? क्योंकि डियर फ्रेंड अगर हमारा File के ऊपर चौक लगा रह जाएगा तो वहां पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा, और ऑक्सीडेशन के कारण क्या होगा, वो जगह क्या कर लेगी, जंग पकड़ लेगी। जहां पर चौक पाउडर हमारा लगा हुआ है वहां पर क्या करेगी हमारी File है वो जंग पकड़ लेगी, कोरोजन आ जाएगा उस पर। ठीक है, जिससे क्या हमारी File है वो खराब हो जाएगी। ठीक है डियर फ्रेंड, नेक्स्ट इसमें क्या दिया है, नेक्स्ट इसमें दिया है increment cut file, incremental of cut भी बोलते हैं इसको, या फिर इंक्रीमेंट कट File भी हम इसको बोल सकते हैं। तो इसका मेन क्या है कि इंक्रीमेंट कट File किसे कहते हैं कि File के कुछ दांते वो नीचे रखे जाते हैं, कुछ दांते वो ऊपर उठा के रखे जाते हैं, तो उसी चीज को क्या कहते हैं, इंक्रीमेंट ऑफ कट कहते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या दिया है, पुराने जमाने में File हाथ के द्वारा बनाई जाती थी। पुराने टाइम में क्या होता था, File जो रेतियां जो बनाई जाती थी वो हाथ के द्वारा बनाई जाती थी। इस प्रकार कारीगर की क्षमता के अनुसार कुछ दांते अधिक ऊंचे उठे हुए और कुछ कम उठे हुए बनते थे, यानी कि कुछ दांते ज़्यादा उठ जाते थे, कुछ दांते कम उठते थे, क्योंकि किसी में प्रेशर ज़्यादा लग गया, किसी में प्रेशर कम लगा। ठीक है, इससे आधे दांते पहले व आधे बाद में घिसते थे। अब क्या है, ऐसे आधे दांते ऊंचे बने, आधे दांते नीचे बने हैं, तो उस File के द्वारा हम फाइलिंग करेंगे तो जो ऊपर उठे हुए हैं वो दांते पहले घिसेंगे, जब वो घिसते घिसेंगे दांते उसके बाद क्या है, जो कम ऊंचे उठे हुए वो दांते क्या कटाई करनी शुरू कर देंगे। तो क्या आधे दांते पहले घिसेंगे और आधे जो नीचे रह गए हैं दांते, वो दांते हमारे बाद में कटाई करनी शुरू करते हैं, जिससे File है वो अधिक समय तक टिकाऊ बनी रहती है, यानी कि हमारा क्या है उस File का यूज है वो हम ज़्यादा समय तक कर सकते हैं, लंबे समय तक यूज कर सकते हैं। परंतु हाथ के द्वारा बनी File अधिक दाम की होती थी। आजकल File पर मशीनों के द्वारा दांते काटे जाते हैं। मशीनों के द्वारा भी कम ऊंचे, क्या बोला है, मशीनों के द्वारा भी दांते कम ऊंचे और अधिक ऊंचे काटे जाते हैं। ठीक है डियर फ्रेंड, जिसे इंक्रीमेंट कट File कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं, इंक्रीमेंट कट File भी कहा जाता है। ठीक है, तो अभी आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि मशीनों के द्वारा भी जब हम दांते काटते हैं, जैसे कि चिपिंग करके चीजलों के द्वारा स्पेशल मिलिंग मशीन पर, ग्राइंडिंग मशीन पर, ठीक है, तो इन मशीनों के ऊपर क्या है कि दांते हैं वो काटे जाते हैं File के ऊपर, तो उनको जानबूझकर कुछ दांतों को ऊंचा और कुछ दांतों को नीचा रखा जाता है, जिसे क्या है इंक्रीमेंट कट File कहते हैं या फिर इंक्रीमेंटल ऑफ कट कहते हैं। ठीक है डियर फ्रेंड, आगे क्या दिया हुआ है, आगे इसमें क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है File Cart. नेक्स्ट हमारा क्या टॉपिक आता है, File Cart. तो File Cart क्या होता है, तो File Cart एक लकड़ी का टुकड़ा होता है जिसके एक ओर स्टील की तारें कई लाइनों में फिट रहती है। ठीक है डियर फ्रेंड, आपने वर्कशॉप में देखा होगा File Cart एक लकड़ी का पट्टा सा होता है जिसके ऊपर क्या है दांते होते हैं, आगे ब्रुश की टाइप में होता है, Wire Brush भी इसको बोलते हैं। इसमें क्या स्टील की तारें हैं वो लाइनों में फिट रहती है।
और दूसरे सिरे पर हैंडल बना होता है। उसके दूसरी साइड में क्या है, जो पट्टी एक किनारे पर तो दांते सेट है, स्टील के तारे फिट की हुई है, दूसरे किनारे पर क्या है, हैंडल बना होता है। इसका प्रयोग File के दांतों में फंसी हुई पिनों को साफ करने के लिए किया जाता है, यानी कि Pinning of File के ऊपर यूज किया जाता है। किसका, File Cart का यूज है वो Pinning of File पर किया जाता है। File Cart को File पर उसी दिशा में चलाना चाहिए जिसमें File पर दांते कटे हैं। ठीक है, यानी कि एक बार इस एंगल में चलाना चाहिए और दूसरी बार इस एंगल में चलाना चाहिए। ठीक है डियर फ्रेंड, ये नहीं है कि सीधा चलाएं या फिर इधर से सीधा चलाएं या फिर इधर से सीधा चलाएं या फिर इधर से सीधा चलाएं, ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। जिस एंगल में दांते कटे हुए हैं उसी एंगल में क्या हमें दोनों तरफ से File Cart को File के ऊपर चलाना चाहिए, ताकि क्या है जो धातु के कण हैं वो दांतों के बीच में फंसे हुए हैं वो आसानी से बाहर निकल सके। ठीक है डियर फ्रेंड, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए, और चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हर शाम आठ बजे आपको मिलता है एक नया वीडियो ओनली हमारे चैनल पर, जो स्पेशल नोट्स से तैयार किया हुआ वीडियो है। अगर आप ITI कर रहे हैं या आपने ITI कर लिया है, आप सीटीआई कर रहे हैं या सीटीआई आपने कर लिया है, कोई भी आप टेक्निकल लाइन में जाना चाहते हैं, ठीक है डियर फ्रेंड, तो टेक्निकल स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बेहतरीन जो है प्लेटफॉर्म है। ठीक है dear friend, wish you all the best.